गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार प्रणाम। आज अपन पढ़ने वाले हैं fundamental of nursing, जिसके अंदर MODEL PAPER नंबर फाइव के बारे में बात करेंगे। ये जीएनएम nursing फर्स्ट ईयर के लिए है, ठीक है ना। जीएनएम फर्स्ट ईयर बहुत ही इंपॉर्टेंट MODEL PAPER लेके आए हैं, तो उसको अच्छी तरीके से पढ़ना है। जितने भी MODEL PAPER है उसको अच्छी तरीके से देख के सॉल्व करना है, ताकि आपके एग्जाम के अंदर एक भी क्वेश्चन गलत ना हो और आपके जो तैयारी हो वो बेटर हो और अच्छे नंबर आए। मैंने MODEL PAPER के लिए दस मो-, MODEL PAPER का एक सेट बनाया है, जिसके अंतर्गत आपके सारे सारे वीवीआई क्वेश्चन रहेंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, वो उसके वहां पे आंसर दिए हुए हैं। साथ ही साथ में जो एग्जाम पैटर्न है, multiple choice question, fill in the blanks, true false, match the following, abbreviation, जिसके अंदर मेरा एप्लीकेशन है KP nursing app, KP nursing app play store में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं KP nursing ऐप। वहां पे सारे सारे पीडीएफ हिंदी इंग्लिश के अंदर और सिस्टमेटिक तरीके से एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग वहां पे पीडीएफ अपलोड है, वहां पे आंसर अपलोड है और वहां पे क्या है, वीडियो अपलोड है, तो वहां से आप देख सकते हैं। परंतु इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाकर के आप, अ, अ, डाउनलोड करना है और उसके बाद में आप मेरे ये व्हाट्सएप नंबर है, ये व्हाट्सएप नंबर है बच्चों, इस पे आपका नाम और कॉलेज का नाम लिख करके भेजे, ठीक है। उसके बाद में मैं परमिशन दूंगा और उसके बाद में इस ऐप के अंदर आपको ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो आज अपने स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए MODEL PAPER number five fundamental of nursing के बारे में। देखिएगा, सबसे पहले क्वेश्चन है डिफाइन nursing, nursing क्या है, describe functions of a professional nurse, rights qualities of a good nurse. तो ये दस से बारह नंबर का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देखना है। या तो, या तो ये लिख लो या दूसरा क्वेश्चन ये है, अस्पताल क्या है, enlist the different type of the hospital, एक क्लासिफिकेशन करना है, हॉस्पिटल का क्लासिफिकेशन लिखना है, explain the basic need of client, है ना, बेसिक नीड ऑफ पेशेंट की क्या होती है उसके बारे में क्या करना है, एक्सप्लेन करना है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ में नेक्स्ट एग्जाम पैटर्न क्या लिखा हुआ है, write three purpose of on any three of the following, ठीक है ना। तो तीन तीन पर्पज लिखने हैं, जिसके अंदर steam inhalation, enema, O two inhalation, gastric lavage, है ना, गैस्ट्रिक लवाज, तो इसके बारे में पर्पज लिखने हैं। नेक्स्ट के बारे में शॉर्ट नोट्स है, जिसके अंदर दो के बारे में लिखना है, biomedical waste, record and report, bed sore और रिहाइड्रेशन, ये भी समरी के रूप में लिखना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसको रट के जाना है। मैं कहूं कि जितना भी मैं MODEL PAPER करवाऊंगा उससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, इस बात को ध्यान रखना।
नेक्स्ट बात करते हैं सेक्शन बी के अंदर define first aid, types of the fracture और explain the first aid management of fracture. तो ये भी क्वेश्चन बच्चों इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर कई बार आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं शॉर्ट नोट्स लिखना है किस किस के बारे में, disinfection, autoclave, restaurant, stomatitis, cyanosis, orthopnoea और लाइसिस, इसके बारे में लिखना है। नेक्स्ट है polyuria, tachycardia, hyperglycaemia, hyponatraemia, intermittent. तो इस प्रकार से इनका डेफिनेशन लिखना है और एक दो बार दो तीन चार लाइन के अंदर लिखना है और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन के रूप में ये क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, जितना भी ये सारे दिए हुए हैं सारे सारे इंपॉर्टेंट है, उसका मीनिंग्स आपको आना जरूरी है, उसका मीनिंग्स आना बहुत ही जरूरी है। नेक्स्ट बात करते हैं exam pattern match the following के बारे में। देखिएगा बच्चों, मैच the following के बारे में बात करें तो सबसे पहले लिखा हुआ है dyspnoea. Dyspnoea means difficulty in the breathing, सांस लेने में दिक्कत होती है जिसको बोलते हैं डिस्पनिया। तो इसके अंदर डिस्पनिया है difficulty in the breathing, difficulty in the breathing. तो पहले का बच्चों क्या राइट रहेगा, फोर राइट रहेगा। नेक्स्ट बात है हीट रेगुलेशन। हीट का रेगुलेशन किसके द्वारा होता है, क्या हाइपोथैलेमस फाइव। तो पहले का क्या रहेगा फोर, दूसरे का क्या रहेगा फाइव, ठीक है। उसके बाद में इन्फ्लामेशन ऑफ टंग, जीभ का इन्फ्लामेशन होता है जिसको बोलते हैं glossitis. Glossitis known as the inflammation of the tongue. कहां पे लिखा हुआ है, कहीं दिख रहा है ग्लोसाइटिस सेवन पे, ग्लोसाइटिस। तो इन्फ्लामेशन ऑफ द टंग इसके अंदर सेवन रहेगा। पॉलीयूरिया, पॉलीयूरिया मतलब यूरिन का प्रोडक्शन ज्यादा होना, है ना। तो ऐसी कंडीशन किसके अंदर देखने को मिलती है, पॉलीयूरिया देखने को मिलता है डायबिटीज मेलाइटस के अंदर। किसके अंदर, डायबिटीज मेलाइटस के अंदर पॉलीयूरिया, इसके अंदर राइट होगा। हाँ, excessive production of urine, excessive production of urine, इसका राइट ये होगा। नेक्स्ट बात करते हैं anorexia, loss of the appetite, भूख का न लगना, एनोरेक्सिया बोलते हैं लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख, भूख की कमी। नेक्स्ट है एनोरेक्सिया, एनोरेक्सिया का तो हो गया। उसके बाद में है डेक्यूबिटस। डेक्यूबिटस ये क्या है, डेक्यूबिटस या जो प्रेशर सोर है, बिस्तरीय घाव है, तो इसके अंदर क्या होगा, डेक्यूबिटस के अंदर राइट होगा हाँ, प्रोलॉन्ग्ड स्टेट ऑफ अनकॉन्शियस, लंबे समय से अनकॉन्शियस है तो ऐसी कंडीशन में बिस्तरीय घाव होने की संभावना रहती है। कोमा, पॉलीडिस्पिया, डिस्पनिया, डिफिकल्ट हाइपोथैलेमस, लो, कोमा के अंदर, अच्छा कोमा का रोकिएगा, कोमा के अंदर भी prolonged state of unconscious, unconscious होती है, बहुत दिनों तक बेहोशी की अवस्था होती है जिसको कोमा बोलते हैं। और इसके बाद में डेक्यूबिटस है, उसके बारे में जो राइट आंसर रहेगा, अ, इसके अंदर राइट आंसर रहेगा, हाँ ये गलत हो गया था ना, देखिएगा, डेक्यूबिटस है, उसका राइट आंसर क्या है, बेड शोर। डेक्यूबिटस अल्सर या प्रेशर अल्सर या बेड शोर, ये तीनों, दोनों ही, तीनों ही एक ही नाम है। तो इसका बच्चों क्या राइट होगा, डेक्यूबिटस का राइट होगा ए, बेड शोर। उसके बाद में कोमा है, एस एक्स, कोमा के अंदर होगा प्रोलॉन्ग्ड स्टेट ऑफ अनकॉन्शियस, है ना, लंबे समय से एक बेहोशी की कंडीशन में है जिसको बोलते हैं कोमा। फीवर के अंदर एंटीपायरेटिक्स ड्रग्स देते हैं, एंटीपायरेटिक्स ड्रग्स देते हैं। उसके बाद में है फर्स्ट एड, फर्स्ट एड के अंदर क्या होगा, गोल्डन रूल्स, फर्स्ट एड के क्या है, गोल्डन रूल्स, दूसरा राइट होगा। उसके बाद में नुकीला औजार, शार्प इंस्ट्रूमेंट है, उसको किससे क्लीन करते हैं, लाइसोसोल से क्लीन करते हैं। तो इस प्रकार से ये मैच द फॉलोइंग से रिलेटेड होते हैं क्वेश्चन है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। एक बार वापस आपको करवा देता हूं, right. Dyspnoea, difficulty in the breathing, heat regulation, hypothalamus, inflammation of the tongue, glossitis, polyuria, excessive production of urine, anorexia, loss of the appetite, decubitus, bed sore, coma, prolonged unconscious, fever, antipyretics drugs, first aid, golden rules और उसके बाद में शार्प इंस्ट्रूमेंट, लाइसोल्स, इसे क्लीन करते हैं। तो इस प्रकार से ये आपके जो मैच द फॉलोइंग से related, fill in the blanks, true false, multiple choice question और डेफिनेशन से रिलेटेड शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये MODEL PAPER है और प्रीवियस एग्जाम के अंदर आया हुआ है और आगे वाली एग्जाम के अंदर भी आएगा, ठीक है। तो इसको भी अच्छी तरीके से याद कर ले। आज इतना ही, धन्यवाद।